अलग अलग टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ये चैनल पर आपको मिलेंगे एकदम इजी एंड क्विक रेसिपीज जो बनेंगे घर में मौझुद सामुगरे से ही, तो चलिए देखते हैं आज की हमारी रेसिपी आज हम बनाएंगे समर स्पेशल कोकोनट मिल्कशेक, ये मिल्कशेक बनाने के लिए मैंने आपे एक कप फ्रेश नारी अल्ली है, इसको मैं एक मिक्सी के बरतन में डाल देती हूँ, अब इसमें मैं डालूंगी ये दो हरी लाइची, अब सबसे पहले हम इसको पीस लेंगे और सली पीसने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी आधा कप ठंडा पानी, और फिर से एक बार मैं इसको फाइन पीस लेती हूँ, और अब इसका हम दूद निकालेंगे, इसके लिए मैं इसको अच्छे से चान के लेती हूँ, आप चाहो तो आप इसको कपड़े से भी चा मैं डाल देती हूँ, तो यह देखे, यहाँ पे अपने नारियल का दूद मैंने निकाल दिया है, और इसे मैंने तीन बार आधा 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 कप पानी डाल के पीस लिया था, और उसके बाद छान के लिए है, फिलाल यह हम साइड में रख देते हैं, और अब हम यह देखे, यहाँ पे मैंने दस बादाम सोक करके लिए थे, और उसका चिलका निकाल दिया है, दस सोक किये हुए काजू, दस पिस्ते, और दस किश्मिश, अब इसी के साथ इसमे मैं डालूंगी यह चार चमत चीनी, यहाँ पे आप चीनी का प्रमाण आपने हिसाब से कम जादा कर सकत हो, और इसको पिसने के लिए इसमे मैं डालूंगी यह आधा कप नारियल का पानी, और अब मैं इसकी एक फाइन पेस्ट बना देती हूँ, तो यह देखे, यहाँ पे अपनी पेस्ट भी बन गई है, तो अब हम क्या करेंगी, यह जो अपनी पेस्ट है, वो हम फिर से एक ब आउडर, और फिर से एक बार में इसे मिक्सी में गुमा देती हूँ, तो अब फाइनली यह देखे, यहाँ पे अपना एक दमबड़िया सा हेल्दी कोकोनट मिल्क शेक बनके तयार हो गया है, तो चलिए अब हम इसे भी सव करके देखते हैं, तो यह लिजे, यहाँ पे से थोड़े से पिस्ता और बादाम की कतरन, तो फ्रेंट्स यह मिल्क शेक भी आप एक बर जरूर ट्राइ करके देखिए, क्योंकि यह बहुत ही स्वाधिश्ट बन जाता है, और गर्मी के दिनों में आपको इसे पी के बहुत ही अच्छा फिल होगा, तो आप मेरी यह रेस के साथ, तब तब, थेंक यू